नमस्कार दोस्तों, UPVC windows business series में आज हम आपको दिखा रहे हैं। पहले वीडियो वन में हमने बताया था कौन-कौन सी मशीन चाहिए, अभी हम आपको फिर से बताते हैं। जैसे ये जो आपका कटर है तो ये कटिंग के लिए चाहिए आपको, प्रोफाइल कटिंग और आपकी जो बीडिंग है वो भी कट यही करेगा, मुलियन भी कट यही करेगा। और आपको आना चाहिए कि कितने एंगल में इसको टिल्ट करके कट करना है, तो आपको उसी टाइप का कटर लेना पड़ेगा जिसमें आपके एंगल्स मेंशन हो, जो आपकी हेल्प कर सकें। और आप ये देखिए कि ये जो आपका हैंड टूल है, तो ये हैंड टूल आता है आपका आ, इस सी एन सी मशीन के लिए। जो सामने हमारी सी एन सी है, इसका रिप्लेसमेंट ये हैंड टूल है। तो ये हैंड टूल आपका क्लीनिंग करता है, ऊपर से ऐसे चला चला के ये ऐसे क्लीनिंग करता है। तो यहाँ पे इसके आप यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे इसके ये ब्लेड लगा है जो कि आपका क्लीन करेगा वेल्डिंग के बाद। तो वेल्डिंग का हमने आपको बताया था कि आपको सिर्फ प्लेट और उसके कनेक्शन के लिए चाहिए जो इलेक्ट्रिसिटी से प्लेट्स को गर्म करे, और उसके बाद क्लीनिंग के लिए आपके हैंड टूल हो गया। बाकी आपका ये जो हैंड ड्रिल है, इसके जो डिफरेंट बिट्स हैं, जैसे कि अगर आपको एक्सपीरियंस हो तो आपका पत्थर काटने के लिए अलग होता है, शीशा काटने के लिए अलग होता है, लोहा काटने के लिए अलग बिट आता है। तो ये आपके राउटिंग के ऑपरेशन कवर करेगा, बट उसमें आपको बहुत टाइम लगेगा और ऐसे लॉन्ग लास्टिंग फिनिश नहीं आएगी। बट आपके लिए इस एंगल से अच्छा है कि आपको शुरुआत में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना पड़ेगा, ये तीन चार चीज़ों से आप स्टार्ट कर पाएंगे। बट हमारा सजेशन तो ये है कि आप इससे भी पहले, क्योंकि इसमें आपको ना बहुत ये काम आना चाहिए और इसमें भी कुछ पैसे आप लगा रहे हो, इससे अच्छा पहले आप कस्टमर्स देख लीजिए। अगर आपको कस्टमर्स मिल रहे हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं कि आप कस्टमर्स को जो पहले से ही आपके एरिया में कोई अच्छी फैक्ट्री है उसको नो प्रॉफिट नो लॉस में भी, मतलब जो प्राइस फैक्ट्री ने बताया वही कस्टमर को दे देंगे, और इससे आपको पता लगेगा कि आपके पास बिज़नेस कितना आने वाला है, तो आपको रिटर्न का पता लग जाएगा बिज़नेस से। तो फिर आप लोन लेने की या किसी और तरीके से पार्टनरशिप में जाने की सोच सकते हैं। बट अगर आपको कस्टमर्स वगैरह नहीं पता हैं और आप इतना इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वो चीज़ हम नहीं सजेस्ट करते हैं इस टाइप के कमेंट्स से। तो हमने कहा ये कवर करते हैं। और अभी हम दूसरे वीडियो में बताएंगे कि एक हमसे कम पैसे में हमारे बराबर सेटअप आप कैसे ले सकते हैं, जो कि और इसमें आपकी हेल्प करेगा पैसे बचाने में, और इतनी ही या इससे थोड़ा सा कम एफिशिएंस एफिशिएंट होगा, बट पैसे आपके अच्छे बच जाएंगे। धन्यवाद दोस्तों।